जोतिश शास्त्र में जब जब अपनी ग्रहे चाल बदलते हैं तो अच्छे बुरे समय का कुछ नहीं पता चल पाता है किसी राश्य के लोगों पर अच्छा समय आता है तो किसी के उपर गमा जाता है आपको बता दें ग्रहों की बदलती चाल भी पूरे जीवन को नाकाम बना देती है ग्रहों के निरंतर बदलाब के कारण हनुश्य के जीवन में बदलाब देखने को मिलता है आपको बता दें इसका असर हमारी पूजा पाठ और भगवान के कारण भी होता है भगवान की पूजा इसमें एहम रोल दिभाती है ऐसा ही अब कुछ हो रहा है बावा पॉने नाथ आने वाले जुलाई महा में कुछ राश्यों के लिए करिश्मा पैदा करने वाले हैं बावा की इन पांच राश्यों की लोगों पर नजर पढ़ने वाली है अब महादेव की कृपा से अगले साथ सालों तक इन पांच राश्यों की सभी मनुकामनाय हो रहे होगी अब आपके उपर पैसों की बारिश होगी चलिए आपको बताते हैं उन पांच राश्यों के बारे में मेश राशी अब आपको आने वाले जुलाई के महीने में बड़ी खुश खबरी मिल सकती है आपका धार में कौर्धान गत्य विधियों की ओर रुजान करेगा इन दिनों आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा संतान की ओर से सुखत समाचार मेरेगा आप अपने जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतित करेंगी प्रेम संभंध और अधिक मजबूत होंगे वरेशव राशी पादेब की कृपा से आपका आने वाला समय बहुत ही खास मेने वाला है सेहत वियाब की बिलकुर ठीक रहेगी मातलक्षमी की प्रपा से आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा पैसों की संभंध में उतार चड़ाप की स्तिती बनी रहेगी रुके हुए सारे कारे पोड़ होंगे कन्याराशी या मैना इस राशी के लिए खुश्यों की बहार लेकर आ रहा है आप अपनी जवाबदारी को अच्छी तरह निभाएंगे फोड़ा सा खर्चों पर नियंत्रड रखें तो बेटर होगा वही किसी भी दस्तवेच पर खुश्यों अच्छी तरह पढ़कर ही दस्तखत करें साबधानी से काम लें तुलाराशी तुलाराशी के लोग महादेव की करपा से बहुत ही खास रहने वाले हैं नामपत्य जीवन में भी खोशियां बनी रहेंगी आपको अपने पार्टनर से सर्प्राइज मिलेगा जिसके चलते आपका मन खोश रहेगा लवमेट के लिए यह समय बहुत ही खास रहेगा फाइदा ही फाइदा होगा कुम्भराशी महादेव की करपा से आपका समय बहुत ही बहत्रीर रहेगा संतांग प्राप्ती भी हो सकती है लेकिन आपको अपने गुस्से पर काबू रखना होगा आपको सरकारी लाभ मिलने की समभावना बन रही है वपार से जुड़े कामों में यात्रा करनी बढ़ सकती है आपको इससे फाइदा होगा धन लाभ भी होगा नेक्स्ट नाइन स्परेच्वल की रिपॉट